राज राजधानी भोपाल में रहीगी बत्ती गुल जीहाद 36 से ज्यादा इलाकों में बिजली ठप रहने वाली है लोगों को यहाँ पर तमाम तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है क्योंकि मैंटिनेंस के चलते लंबे समय से बिजली प्रभावित हो रही है अलग- कामों को पहले ही निपटाले क्योंकि 5-6 घंटे तकरीबन लगते हैं जब बिजली मैंटिनेंस का काम पूरा हो पाता है और एक बफिर सिसुचारू रूप से बिजली वापस आ पाती है चलिए अब आपको बता दे कि MP और 36 गड़ में मौसम का मिज़ास बदलता हुआ नज असार बने हुए है वही रीवा शेहडोल ग्वालियर चंबल में बारिश हो सकती है चत्तिस गड़ में भी हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है नियूंतम तापमान में वृद्धी और अधिक्तम तापमान में गिरावट के संकेत मिल रहे हैं कई अलाकों में बारिश के आसार बने हुए है चत्तिस गड़ में हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है एक बफ़र से मौसम में बदलाव देखा जा सकता है नियूंतम तापमान में बड़ोत्री होगी अधिक्तम तापमान में गिरावट के संकेत है ज्यादा जौनकारी के साथ समादाता नितिन नाम देवा हमारे साथ लगातार बने हुए है नितिन एक बफ़र से मौसम में बदलाव देखने को मिल सकता है देखे निच्चित तोर पर 36 गड़ की राधधानी रायपूर सहित पूरे प्रदेश के अलग-अलग जिलों में मौसम में बदलाव के संकेत है और आने वाले समय में एक दो दिनों में बारिश होने की भी संकेत है संभावनाय है ओला विरिष्टी भी हो सकती है बताया जा रहा है कि पस्चमी विभोक्ष में एक टेक्निकल इशू बना है जिसके चलते मौसम में अचानक परिवर्तन देखा गया है और आज भी वर्तमान में बदली ऐसी पूरे प्रदेश भर में च्छाई हुई है राधधानी रायपूर की बात की जाया है जो है गर्मी होती है तो देखे अचानक मौसम में परिवर्तन हो रहा है और आने वाले एक से दो दिन के अंदर में बारिज भी हो सकती है और विष्टी की भी संभावनाय है बदली भी चाय हुई है और हो सकता है कि थंडी और बढ़ सकती है तो दुबारा से लोग मोटे असा परिशानी बना रहता है ऐसे में उसको लेकर क्या व्यवस्ता है शिकेल वहाँ पर क्योंकि बदलता मौसम है और अस्पतारों के बाहर लंबी लंबी कतारे जो है मरीजों की देखने को मिल रही है जगे निश्यत तोर पर मौसम जो है वो लगातार करवट ले रहा है और इतना ही नहीं बलकि जिस परकार से चितावनी मौसम विवाग ने जारी किया है उसने चिंता कुछ और भी बढ़ा दिये क्योंकि साफ़तार पर यह बता गया है कि आने वाले तीन चार दिनों में ना संबाग जबलपूर संबाग इसके अलावा इंदोर संबाग बोपाल संबाग नरमदापुरम संबाग समेच जो अन्य संबाग है वहाँ पर बारिश जो है वो हो सकती है आने वाले चार दिनों तक मोसम कुछ इसी प्रकार करेगा देखिए अगर देखिए